ओम श्री गणिशायन महा आज कार्थिक मास के कृष्ण पक्ष की संकस्टी चतुरती है और आज ही करवा चौत का व्रत भी है इसलिए आज आप रस्पान करेंगे चौत माता की कथा का चौत माता की कथा सुनने के साथ ही विग नर्ता भगवान गणेश की कथा भी आज के दिन जरूर सुननी चाहिए तभी इस कथा का फलक्राप्त होता है पराणिक कथा के नुसार एक बार एक सेट से ठानी थे उनका एक बेटा और बहु भी थे बहु सबको भोजन कराकर फिर स्वैम भोजन करती उनकी एक पडोसन भी थी जो ऐसी थी कि रोज पूस थी कि बहु आज क्या बनाया खाया तो बहु कहती ठंडो बासी एक दिन पती ने उसकी ये बात सुन ली तो पती सोचने लगा कि वो तो रोज ताजा और गरम खाना खाती है फिर ऐसा क्यों कहती है तो उसके पती ने ऐसा सुन कर विचार किया कि आज तो पकवान बना कर जाए फिर देखते हैं कि मेरी पतनी पडोसन से क्या कहती है तब उ तो बहु पहली की तरह कहने लगी ठंडो बासी खाया। उस दिन मैं समझूंगी कि हम ताजा भुजन कर रहे हैं। अब एक दिन लड़के ने मा से कहा कि मा मैं एक बड़े शहर में कमाने के लिए जा रहा हूँ। मा बोली बेटा हमारे पास तो इतना धन है कि खाये नहीं खाये जाएगा। तो मा के मना करने पर भी बेटे ने खुद कमाने का द्रण निश्य कर लिया। जाते से मैं अपनी पत्नी से कहने लगा मैं जब तक कमा कर बहुत सारा धन लेकर ना लोट कर आ जाओं तो तब तक चूले की आग बुझने मत देना। एक दिन चूले की आग बुझ गई तो वह मन ही मन घबराने लगी कि कहीं मेरे पती पर तो कोई संकट नहीं आन पड़ा। जल्दी से पडोस में से आग लाकर चूले में रग दू। ऐसा मन में सोचकर वह पडोस में गई। वहाँ पडोसन चौत माता का वरत पूझन कर रही थी। पडोसन नहीं कहा थोड़ी देर में आकर आग ले जाना। बहु ने पडोसन से पूछा आप चौत का ये वरत क्यों करती हो इससे क्या फल मिलता है। पडोसन कहने लगी चौत माता के इस व्रत को करने से अन्न धन और लक्ष्मी मिलती है अपनी मनुकामना भी पूरी हो जाती है पती पर और बच्चों पर आया संकट भी दूर हो जाता है पडोसन से व्रत की सारी विधी पूछ कर कथा के बारे में जानकर अब बहु ने भी ऐसा करते करते बहु को बहुत दिन बीद गए वो हर दिन अपने पती को याद किया करती एक दिन चौत माता ने बहु के पती को सपने में आकर कहा कि साहुकार का बेटा तु जागे की सोवे तेरी पतनी घर में तुझे बहुत याद कर रही है घर जाकर उसकी चिंता दूर क तो दुकान खोल कर कंकू केशर का पगल्या बना कर बैठ जाना आज तेरा हिसाब किताब चुकता हो जाएगा अब तो चोथ माता ने जैसा कहा वैसा ही हुआ उसने जल्दी जल्दी घर जाने की तैयारी शुरू कर दी और गाड़ी भर कर धन दौलत लेकर साथ चल दिया रास्ते में एक बड़ा सा काला नाग फन फैलाएवे बैठ गया और कहने लगा आज तो मैं तुझे डसूंगा छोडूंगा नहीं आज तेरी उम्र पूरी हो गई है तब साहुकार के लड़के ने साप से कहा आज चौथ माता ने मुझे सपना दिया है इसलिए मैं अपनी पत्नी से मिलने घर जा रहा हूँ वहां मेरी पत्नी मेरा इंतजार करते वे बहुत चिंता कर रही है मैं उससे मिलकर जरूर आउंगा तब तुम मुझे डस लेना नाग ने कहा तुम शपत दे कर जाओ तो मैं तुम्हें जाने दूँगा अगर लोटकर नहीं आए तो मैं तुम्हारे घर आकर ही तुम्हें डस लूँगा इस प्रकार नाग को वचन देकर साहुकार का ललका अपनी घर पहुचा वहां सभी से हशीखुसी मिला और भोजन करके उदास होकर बैठ गया उसकी पत्नी ने उदास होने का कारण पूछा तो पत्नी नाग वाली बात बताते वे कहा कि अगर मैं उसके पास नहीं जाओंगा तो वो तो घर पर ही आकर मुझे डस लेगा उसकी पत्नी बहुत चालाक और समझदार थी कहने लगी आप बिलकुल भी मत चिंता करिए मैं आपको एक उपाय बताती हूँ आप अराम से लेट जाओ तो पत्नी ने कमरे की साथ पैड़ी जिने सीडिया कहते हैं उन्हें धो डाला पहली पैड़ी पर रेत, दूसरी पर इत्र, तीसरी पर गुलाल, फूल, चौती पर कंकु केशर, पांचवी पर लड़ू पेड़ा, छटी पर गादी गलीचा और साथ पैड़ी पर दूद से भर कर कटोरा रख दिया, इस प्रकार वह साथ पैड़ी सजाकर बैठ गई, आधी रात होते ही वह नाग आया और पैड़ी चड़ने लगा, पहली पैड़ी पर रेत मिली तो रेत में लोट गया और कहने लगा, सेट की बहुने आराम तो खाल था कि चोथ माता ने विचार किया कि मैं इसे नहीं बचाओंगी तो संसार में धरम-करम और मेरे वRत-पूजन को कौन मानेगा अब तो गनेश जी चंद्रदेवता और चोथ माता ने सहुकार के बेटे को बचाने का विचार कर लिया चंद्रमाजी ने उजाला किया बेटे से मिलने आए परन्तु बहु बेटा तो उठे ही नहीं थे। बहुत देर हो गई तो माउने उठाने के लिए गई। माने सातों पैडियों पर जो कुछ देखा तो बहुत घबराई और बेटा बहु का आवाज लगाई। बेटा बहु उठे तो देखा कि एक धाल चौथ माता ने आपकी रक्षा की है। है चौथ माता आपने जैसे सेट के बेटे बहु की रक्षा की वैसे ही सब की रक्षा करना। कहते को इस कथा को सुनते हुंकारा भरते को सभी की रक्षा करके सभी की मनुकाम नए पूर्ण करना। प्रेम से बोलिए चौथ माता की ज अब सुनिए विग्नरता भगवान गणेश की कथा क्योंकि बिना गणेश भगवान की कथा के चौथ माता का ये वरत और कथा अधूरी रहती है पुराणी कथा के अनुसार एक समय की बात है विश्णु भगवान का विभा लक्षमी जी के सास निश्चित हो गया विवा की तयारिया होने लगी सभी देवताओं को निमंत्रन बेजे गए पर तुग गणेश जी को अलग से निमंत्रन नहीं दिया कारण चाहे जो भी रहा हो अब भगवान विश्णु की बारात जाने का समय आ गया सभी देवताओं अपनी अपनी पत्नियों के साथ विवासमारों में सम्मिलित हुए उन सभी ने देखा कि गणेश जी कहीं दिखाई नहीं दे रहे तब वे आपस में चर्चा करने लगे कि क्या गणेश जी को नियोता नहीं भेजा है यह सुएम गणेश जी आए ही नहीं है सभी को इस बात पर आश्चर होने लगा तब सबने मिलकर विचार किया कि क्यो ना विश्नु भगवान से ही इसका कारणपूछ लिया जाए तब वे विश्नु भगवान के पास गए और कारण पूछा तब कारण पूछने पर विश्णु भगवान ने बताया कि हमने गणेश जी के पिता भोलेनाद को तो न्योता भेजा है अगर गणेश जी अपने पिता के साथ आना चाहते तो आ जाते अलग से न्योता देने की कोई आवश्यक्ता भी नहीं थी दूसरी बात ये है कि उन्हें खाने में सवामन मौंग, सवामन चावल, सवामन घी, सवामन लड्डू का भोग दिन भर चाहिए यदि गणेश जी नहीं आएंगे तो कोई बात नहीं और वैसे भी दूसरे के घर जाकर इतना धेर सारा खाना पीना अच्छा भी तो नहीं लग चुहे पर बैठ कर धीरे धीरे चलोगे तो बात से बहुत पीछे रह जाओगे सबको ये सुझाओ पसंद आ गया तब विश्णु भगवान ने भी अपनी सहमती दे दी अब हो न क्या था विवाह के लिए बात चलने ही वाली थी कि इतने मेहीं गडेशी वहाँ पर आ गए और उन्हें सुझाओ के अनुसार समझा पुझा कर घर की रखवाली करने के लिए बेठा दिया गया बरात चल दी तब ही वहाँ पर देवर्शी नानत वीना बजाते वे नारायन नारायन करते वे पधारे उन्होंने देखा कि गणेशी तो दरवाजे पर ही बैठे वे हैं तब उन्होंने मुस्कराते वे गणेशी से उनके रुखनी का कारण पूस्ते वे कहा कि क्या बाते गणेशी आपको विश्नु भगवान अपनी बरात में लेकर नहीं गए तो गणेशी कहने लगे कि विश्नु भगवान ने तो मेरा बहुत अपमान किया है और इस प्रकार मुझे द्वार पर रखवाली करने के लिए बिठा दिया है नारत जी मुस्कराते वे फिर से कहने लगे कोई बात नहीं विखनरता गणेशी आप अपनी मुशक सेना को आगे भेज़ दीजे तो वह रास्ता खोद देगी जिससे सभी बरातियों के वहन धर्ती में धस जाए अब गडेश जी ने नारत जी के कहया नुसार अपनी मुशक सेना जल्दी से आगे भेज़ दी और देखते ही देखते हैं उनकी मुशक सेना ने आगे की सारी जमिन पोली कर दी कुछ देर के बाद जब बारात वहां से निकली तो रथों के पहिये धर्ती में धस गए सभी ने बहुत कोशिश कर ली किन्तु पहिये नहीं निकले सभी ने लाख प्रयास करे परन्तु पहिये तो निकले नहीं बलकि कई जगह से टूट गए किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए तब तो नारत जी कहने लगे आप लोगों ने गडेश जी का अपम नंदी को भेजा और वे गडेश जी को किसी प्रकार समझा बुझा कर अपने साथ ले आए अब गडेश जी का आदर सम्मान के साथ पूजन किया गया तब कही जाकर रत के पहिये निकले अब रतों के पहिये तो निकल गए परन्तु वे टूट फूट गए थे तो उन्हें स पंदना करने लगा और फिर देखते ही देखते उस खाती ने सभी पहियों को ठीक कर दिया तब खाती कहने लगा कि है देवतागणू आपने सबसे पहले गडेश जी को नहीं मनाया होगा और ना ही उनका पूजन किया होगा इसलिए तो आपके उपर ये संकट आया है और हम तो मुरक हज्यानी है सबसे पहले गडेश जी की पूजा करते हैं फिर उनका ध्यान करते हैं और तभी कोई कारे का शुभारम करते हैं लेकिन आप लोग तो देवतागण है फिर आप भला गडेश जी को कैसे पूल गए कोई बात नहीं अब आप लोग भगवान श्री गड बन जाएंगे और कोई संकट भी नहीं आएगा सबी को अपनी अपनी गलती का पश्चाताप हुआ और तब सबने गडेश भगवान का जजयकार कर वहां से प्रस्थान किया इस प्रकार विश्नु भगवान का लक्षमी जी के साथ विवासंपन कराकर सबी सकुशल अपने घर को लोटा है ये थी संकस्टी चतुर्ती के दिन सुनी जाने वाली चौत माता और विगनरता भगवान गणेश की कथा